नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
नमस्ते दोस्तों और स्वागत है ख़बरदार न्यूज़ में। आज हम मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में संतों की भूमिका के बारे में बात करने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसमें एक लंबी और समृद्ध हिंदू परंपरा है। राज्य में कई लोग संतों और धार्मिक नेताओं को देखते हैं और उनकी राय चुनाव के परिणामों पर बड़ा प्रभाव डाल सकती है। हाल के वर्षों में मध्य प्रदेश के दो सबसे लोकप्रिय संतों धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री और प्रदीप मिश्रा के बीच एक बढ़ती प्रतिस्पर्धा देखी गई है। दोनों ही संतों के बड़े अनुयायी हैं और वे विभिन्न राजनीतिक दलों का समर्थन करने के लिए अपनी प्रभाव का उपयोग कर रहे हैं। चुनाव पर संभावित प्रभाव। यह अभी भी कहना जल्दबाजी है कि संतों का चुनाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा। हालांकि यह स्पष्ट है कि वे एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। यदि वे अपने अनुयायियों को जुटाने में सक्षम हैं तो वे चुनाव के परिणाम को प्रभावित करने में मदद कर सकते हैं। चुनाव आयोग की भूमिका। चुनाव आयोग का दायित्व है कि चुनाव निष्पक्ष और स्वतंत्र हो, जिसमें किसी भी तरह से जिसमें धार्मिक नेताओं का प्रभाव भी शामिल हो। आयोग ने इस मुद्दे पर कुछ कदम उठाए हैं। उदाहरण के लिए आयोग ने राजनीतिक दलों से आग्रह किया है कि वे अपने अभियानों में धार्मिक प्रतीकों या नारों का उपयोग न करें। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में संतों की भूमिका एक जटिल और बहुआयामी मुद्दा है। यह महत्वपूर्ण है कि हम इस मुद्दे को समझें और सुनिश्चित करें कि चुनाव निष्पक्ष और स्वतंत्र हो। धन्यवाद। यह ख़बरदार न्यूज़ है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के बारे में और अपडेट के लिए बने रहें।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।